Hello students, all rounder BSS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। मैं पूर्ण सिंह, आपके साइंस के टीचर। आज आपको सॉल्व करवाने वाला हूँ जवाहर नवोदय विद्यालय का मॉडल पेपर फर्स्ट। इसमें हम साइंस के क्वेश्चंस को लेकर चलेंगे और जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है यहाँ पर कि ये जो पेपर है जवाहर नवोदय विद्यालय entrance exam के जैसा है और क्लास नाइन्थ का है। इसके अंदर आपको इसके अंदर कैसे फिलअप करना होगा उसके बारे में आपको इंस्ट्रक्शन दे देता हूँ। यहाँ पर जो है आप अपने रोल नंबर भरेंगे, यहाँ पर आपका जो नेम है वो नेम आ जाएगा, एक्स वाई जेड जो भी नाम है आपका वो नेम आ जाएगा यहाँ पर। फिर यहाँ पर आपके जो भी सिग्नेचर हैं वो यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर फिलअप करने हैं। उसके बाद में हम सीधा चलेंगे साइंस के वीडियो के अंदर, साइंस के चैप्टर के अंदर। तो चलिए आपको ले चलते हैं साइंस के चैप्टर में और साइंस के क्वेश्चन आंसर जो है उसको हम सॉल्व करेंगे। जो साइंस के क्वेश्चन आंसर है वो आपके स्टार्ट होते हैं सेक्शन नंबर फोर्थ में, जो कि ये रहे क्वेश्चन नंबर 66 से 100 तक रहेंगे साइंस के क्वेश्चन। और इसके अंदर जो सेक्शन नंबर फोर है उसके अंदर हम साइंस के बारे में हम पढ़ेंगे। तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन में कह रहा है, इस क्वेश्चन नंबर 66 जो कि साइंस का है उसके अंदर ये कह रहा है कि the unit of work is, work की क्या यूनिट है। तो वर्क की जो यूनिट होती है उसके पता करने के लिए पहले हमें वर्क का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो जो वर्क होता है, work done is equal to होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, और फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन और डिस्प्लेसमेंट की यूनिट है मीटर, और न्यूटन इंटू मीटर क्या कहलाता है बच्चों, जूल कहलाता है। तो यहाँ पर जो वर्क की यूनिट है वो क्या होगी, जूल होगी। हमारा जो आंसर होगा इसके अंदर कौन सा सही होगा, ए सही होगा, जूल। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, और इसमें जो दूसरे ऑप्शन जो कंफ्यूज करने वाले हैं, ये जैसे डाइन है ये अलग चीज़ है, वाट अलग पावर की यूनिट है, न्यूट्रॉन एटम का पार्ट होता है जो, और जो डाइन है ये फोर्स की सीजीएस यूनिट है। तो इनका भी हमें साथ साथ रिवीजन कर लेते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है उसमें कह रहा है the alpha particles, alpha particles carries two positive charge. Alpha particles के पास दो पॉजिटिव चार्ज है, its mass is very nearly equal to that of, इसका मास किसके इक्वल होगा। तो सबसे पहले हमें यह पता करना पड़ेगा कि अल्फा पार्टिकल होता क्या है। तो बच्चों अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं, जब बम्बार्डमेंट किया जाता है रदरफोर्ड का गोल्ड फॉइल के ऊपर, उसमें अल्फा पार्टिकल्स यूज करते हैं। Alpha particles doubly charged helium atom होते हैं, मतलब हीलियम एटम जो है उसके डबली पॉजिटिवली चार्ज, मतलब पॉजिटिवली चार्ज मीन्स उसके अंदर से दोनों इलेक्ट्रॉन निकाल दिए। हीलियम का जो एटॉमिक नंबर है वो होता है बच्चों टू, और इसका जो एटॉमिक मास होता है वो होता है बच्चों फोर।
अब आ, आपको पहली बात तो ये है, साइंस के अंदर कम से कम वन से लेके थर्टी तक एटॉमिक नंबर एलिमेंट्स की याद होनी चाहिए। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc. ठीक है, तो कम से कम थर्टी एलिमेंट्स याद होने चाहिए, तभी आप ये चीज़ अच्छे से कर पाओगे। तो उसका जो मास होता है अप्रोक्सीमेटली उसका डबल होता है। तो यहाँ पर हीलियम में दो प्रोटॉन होते हैं, दो न्यूट्रॉन होते हैं और दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो उसका जो मास होता है वो किसके कारण होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के कारण होता है। इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल होता है। तो अगर यहाँ पर जो हीलियम है इसमें से दो इलेक्ट्रॉन निकाल भी दिए तो भी उसका मास किसके इक्वल आएगा? हीलियम के अकॉर्डिंग आएगा। और हीलियम डबली चार्ज होता है, हीलियम जब डबली चार्ज, जब उसमें से दोनों इलेक्ट्रॉन निकाल दे उसको हम अल्फा पार्टिकल्स कहते हैं, तो उसका जो मास होगा वो किसके इक्वल होगा? एटम ऑफ हीलियम के। क्योंकि सिर्फ अगर हम दो प्रोटॉन लेंगे, सिर्फ अगर दो प्रोटॉन लेंगे तो यहाँ पर जो दो न्यूट्रॉन है, वो जो दो न्यूट्रॉन है उनका मास काउंट नहीं हो रहा है ना। और पॉजिट्रॉन और न्यूट्रॉन, तो पॉजिट्रॉन कोई एलिमेंट नहीं होता है, कोई सब एटॉमिक पार्टिकल नहीं होता है, प्रोटॉन्स होते हैं। ओके, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? एन एटम ऑफ हीलियम उसके अप्रोक्सीमेटली। तो यहाँ पर जो 67 क्वेश्चन है इसका जो आपका आंसर होगा वो होगा आंसर नंबर बी। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के पास में चलते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर वो है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 में कह रहा है which one of the following instrument is used for locating submerged object in an ocean. यहां पर क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सा जो उपकरण है, यंत्र है, जो किस लिए काम आता है? फॉर लोकेटिंग, पता करने के लिए सबमर्ज्ड ऑब्जेक्ट। सबमर्ज्ड मतलब ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो डूबे हुए हैं समुद्र समुद्र के अंदर नीचे की तरफ है, है ना, submerged object in an ocean. तो उसके अंदर जैसे मैंने आपको जो हमारा प्रीमियम सिलेबस है, कंप्लीट सिलेबस है, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जो हमारे सोनार है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, उसके अंदर मैंने आपको इस तरीके से बोट लेकर समझाया था कि जैसे जो बोट होती है, बड़ी सी जो शिप्स होती है हमारी, है ना, तो उन शिप्स के नीचे सबमरीन है या नहीं, तो उसके नीचे यहाँ पर अल्ट्रासोनिक वेव्स भेजी जाती है, वो वापस फिर ऊपर आती है, तो वो velocity is equal to two times of distance upon time, ये फॉर्मूला लगाकर हमने इसको समझा था, है ना। तो यहाँ पर साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग जो होगा इसका राइट आंसर होगा जो पता करता है कि कितने डिस्टेंस के बाद में कोई चीज पड़ी है। ठीक है, अब अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि जो सोनार है वो मोस्टली कहाँ यूज होता है? सोनार है जो है वो मोस्टली कहाँ यूज होता है? तो इस क्वेश्चन में हम चलते हैं सोनार के अंदर। Question number 69, sonar sound navigation and ranging is mostly used by. ये हमारा जो साउंड चैप्टर है उसके अंदर है, जिसमें अल्ट्रासोनिक वेव्स का जो यूज होता है सोनार के फॉर्म में आता है। ये जो आपके नाव वगैरह जो चलाते हैं नेवी के अंदर काम आता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? D, navigators. Astronauts, engineer, doctor के ज़्यादा कंपैरिजन में कौन सा काम आता है? डी आपका आएगा नेविगेटर्स। ओके, तो समझ में आया आपको ये? तो हमारा जो इसका आंसर होगा वो आंसर हो जाएगा आपका डी, नेविगेटर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 70, इसके अंदर कह रहा है working principle of washing machine is. तो वॉशिंग मशीन जो होती है उसका क्या वर्किंग प्रिंसिपल है? तो वॉशिंग मशीन के अंदर कौन सा प्रोसेस होता है? सेंट्रीफ्यूगेशन वाला, है ना, क्योंकि वॉशिंग मशीन क्या करती है? कपड़ों को गोल गोल घुमाती है, कपड़ों को गोल गोल घुमाती है। कौन घुमाती है? Washing machine. कपड़ों को गोल गोल घुमाने के कारण इसके अंदर क्या होता है कि जैसे ये जो वॉशिंग मशीन होती है इसके अंदर ये इस तरह से रोटेट करता है, ऑब्जेक्ट्स को रोटेट करता है। तो क्या होता है कि जो पार्टिकल्स होते हैं जिनका मास अलग होगा वो एक तरफ सेटल डाउन हो जाएंगे और जिनका मास कम होगा, हल्का मास होगा, वो ऊपर आ जाएंगे। आपने पुराने टाइम में देखा होगा किस तरह से बिलोने, बिलोने क्या होता है, बिलोना करना, दूध निकाल, दही को मथ के उसमें से हम क्या निकालते हैं, उसमें से मक्खन निकालते हैं, है ना, छाछ अलग कर देते हैं, क्योंकि मक्खन जो होता है वो लाइट डेंसिटी का होता है। तो जिन पार्टिकल्स की डेंसिटी अलग अलग होती है उनको सेपरेट करने के लिए जो मेथड यूज होता है वो कौन सा मेथड यूज होता है बेटा? सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड यूज होता है। तो इसका आ जाएगा सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 70 का। ठीक है, अब नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है उसके अंदर चलते हैं, जो है क्वेश्चन नंबर आपका 71। क्वेश्चन नंबर 71 में कह रहा है कि main ore of copper is, copper का मेन ओर क्या है, कॉपर किससे मिलकर, कॉपर जो है किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है। जो हमारे जो मेटल्स होते हैं सीधा जमीन में नहीं मिलते, इनको हमें क्या करना पड़ता है, जमीन से बाहर निकालना पड़ता है। तो जमीन से जब हम इनको बाहर निकालते हैं तो ये प्योर फॉर्म में नहीं मिलते, ये और के फॉर्म में मिलते हैं। और क्या होता है, जिसके अंदर पर्टिकुलर मेटल्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है उसको और कहते हैं। और यहाँ पर जो कॉपर का है ये चारों कॉपर के हैं, कैल्कोप्राइट, मैलेचाइट, क्यूप्राइट एंड एजुराइट। पर जो मेन है जिसमें सबसे ज़्यादा आपके कॉपर एक्सट्रैक्ट किया जाता है तो वो है हमारा ए ऑप्शन, चैल्कोप्राइट। ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा हमारा? ए, चैल्कोप्राइट ओके बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेके चलते हैं। ये 71 क्वेश्चन था मेटलर्जी से लेकर, जिसमें मेटल को एक्सट्रैक्शन करते हैं उसके ओर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 72। जो क्वेश्चन नंबर 70 है उसमें कह रहा है हु प्रोपाउंडेड, सबसे पहले किसने इसके बारे में बात की थी, the universal law of gravitation. तो ग्रेविटेशन लॉ के बारे में आते ही सबसे पहले हमारा आंसर क्या निकलता है, किसके सर के ऊपर सेब गिरा था? जी हाँ बच्चों, आपका सही आंसर है, बिल्कुल करेक्ट गैस है, इसका आंसर है न्यूटन। तो हमारा जो 72 क्वेश्चन है उसका आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन। उसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 में कह रहा है astronauts in space can not stand erect, सीधे खड़े क्यों नहीं हो सकते, वो टेढ़े मेढ़े क्यों लटकते रहते हैं, प्रॉपर एकदम आराम से क्यों नहीं खड़े रह सकते? तो आपको इसका आंसर बहुत ही अच्छे से पता होगा, क्योंकि हमें पता है हमारे अर्थ पे क्या पाई जाती है, ग्रेविटी पाई जाती है, और स्पेस में ग्रेविटी नहीं होने के कारण कोई भी प्रॉपरली स्टैंड नहीं हो सकता। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 73 का, 73 करेक्ट आंसर हो जाएगा A, because there is no gravity. ठीक है, तो जब आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आपको जो आपका आंसर होगा वो सीधा सामने दिखाई देगा, दूसरी तरफ आपका ध्यान जाएगा ही नहीं। देखो दूसरे ऑप्शन जो है वो कंफ्यूज करने के लिए क्या क्या कह रहा है उसके लिए भी देख लेते हैं हम। ये कह रहा है viscous forces of the atmosphere are very strong, तो इस एटमॉस्फेयर होता ही नहीं है तो उसका काहे का विस्कस फोर्स है ना। तीसरा कह रहा है कि solar wind exerts upward force, तो वहां पर एटमॉस्फेयर नहीं है तो विंड कहां से चलेगी। और तीसरा कह रहा है atmospheric pressure is very low, है ना। तो ये कंफ्यूज करने वाली बातें उनके को कंफ्यूज करती है जो नहीं पढ़ते हैं। आपने अगर कंसेप्ट क्लियर रखा है तो आपको पता है वहां ग्रेविटी नहीं है, कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है, एटमॉस्फेयर ही नहीं है, तो वहां पर कैसे ये सब चीजें पॉसिबल होगी। तो सीधा आंसर क्या आएगा हमारा, ए। तो नेक्स्ट लेके चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर 74 में। इसमें क्वेश्चन नंबर 74 में कह रहा है कि the rain drops, the rain the rain drops are spherical because, जो पानी की जो बूंदें होती है वो जब आसमान से नीचे गिरती है या फिर कहीं नल से नीचे गिरती है, उनकी जो शेप इस तरह से स्फेरिकल क्यों होती है? वो अपना सरफेस एरिया कम से कम रखना चाहते हैं। वो अपना सरफेस एरिया क्या रखना चाहते हैं? कम से कम रखना चाहते हैं। ये जो होता है किस प्रोसेस, प्रोसेस के कारण होता है बच्चों? ये होता है सरफेस टेंशन के कारण, जिसके अंदर वो मिनिमम सरफेस एरिया रखना चाहते हैं। इस कारण जो है उनका जो शेप होता है वो कैसा होता है बेटा? स्फेरिकल है। तो इसमें पहला ऑप्शन है they fall from big height, big height से फॉल हो रहे हैं इस कारण, so this is not correct answer. ऊपर इसके ऑप्शंस हैं 71 के। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट इसका जो पार्ट है उस पार्ट के अंदर पहले इसको जो यहां पर लिखा हुआ है इसको इरेज कर देते हैं। नेक्स्ट पार्ट है उसके अंदर ये कह रहा है कि The air has resistance, air के अंदर क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है। नेक्स्ट पार्ट में कह रहा है the water has no surface tension, water के पास कोई सरफेस टेंशन, सॉरी कह रहा है water has surface tension, water में क्या होता है, सरफेस टेंशन होता है। और डी है नन ऑफ the above. तो इसमें मैंने बताया कि वो अपने सरफेस को मिनिमम रखना चाहता है, तो किस प्रोसेस के कारण रखना चाह रहा है वो, सरफेस टेंशन कारण। और कोई भी सरफेस है, जैसे क्यूब ले लें, क्यूबॉइड ले लें, है ना, तो सबसे मिनिमम सरफेस एरिया जो निकलता है वो किसका निकलता है, स्फीयर का निकलता है। तो इसका जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका option number C, the water has surface tension. Next जो क्वेश्चन है उस नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें हमसे पूछ रहा है the tendency the tendency of liquid drop to contract, अपना सरफेस एरिया कम करना, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब संकुचना, इकट्ठा होना, to contract and occupy minimum area, अपना एरिया मिनिमम रखना चाहता है। तो बिल्कुल ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा ही क्वेश्चन है। इसका जो करेक्ट आंसर है क्या होगा, ए है surface tension, B viscosity, viscosity का मतलब होता है गाढ़ापन, डेंसिटी मतलब उसका घनत्व, ठीक है, और वेपर प्रेशर मतलब कितना उसके ऊपर वेपर है, वे, जो वेपर बन रहा है उसका प्रेशर बन रहा है बन रहा है। तो हमें पता है कि सरफेस एरिया मिनिमम रखना है, ये प्रॉपर्टी होती है सरफेस टेंशन के कारण, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76 है, इसके अंदर ये कह रहा है the wavelength the wavelength extension of visible light. तो विजिबल लाइट क्या होती है, जो हम नॉर्मल लाइट जो देख रहे हैं, पार्टिकल्स जो रिफ्लेक्ट होके हमें दिखाई दे रहे हैं, वो उसकी जो वेवलेंथ होगी, क्योंकि लाइट के भी अलग अलग वेवलेंथ्स होती है, उस वेवलेंथ के बारे में हम बात करना चाहते हैं। तो ये कह रहा है the wavelength the wavelength of extension of visible light. तो हमारी जो विजिबल लाइट होती है उसकी वेवलेंथ क्या होगी, तो हमारी विजिबल लाइट जो होती है उस वो एक्चुअली सेवन कलर से मिलकर बनी हुई होती है। जो सेवन कलर्स जो होते हैं आपका होता है विबग्योर होता है, V V I B G Y O R, ठीक है। तो वायलेट से स्टार्ट होता है, रेड तक रहता है, ये इसके बीच में जो रेंज होती है ये रेंज के पार्टिकल्स हमें दिखाई देते हैं, ठीक है। अब वायलेट से हम आगे वाला नहीं देख सकते जो अल्ट्रा वायलेट होता है, और रेड से हम कम वाला नहीं देख सकते जिसको हम क्या कहते हैं, इंफ्रारेड। असली में जो रेंज होती है वो होती है 380 380 नैनोमीटर, 380 नैनोमीटर से 380 नैनोमीटर से ये होती है 700 नैनोमीटर, 380 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर होती है। और 380 नैनोमीटर से जो कम होगी वो होगी आपकी ultra violet, ultra violet UV rays, जिसे ओजोन हमें प्रोटेक्ट करती है। और 700 नैनोमीटर से ज्यादा हो जाएगी तो क्या हो जाएगी, इंफ्रारेड हो जाएगी। तो हमारी जो रेंज होगी वो होगी लगभग, इसका जो करेक्ट आंसर आ रहा है डी, बिटवीन 390 टू 780, इसके बीच में पाई जाएगी। तो this is our D option is the correct. तो हम इसमें कह सकते हैं कि ऑप्शन डी जो होगा हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ लेके चलते हैं।
इसमें कह रहा है human eye is most sensitive. जो हमारी ह्यूमन आई है वो सबसे ज्यादा sensitive to visible light, sensitive to visible light of the wavelength. तो ह्यूमन आई किस वेवलेंथ की लाइट को सबसे ज्यादा वो, अ, सेंसिटिव है और आसानी से उसको पहचान सकती है। तो इसका जो टेक्स्ट बुक्स में जो आंसर है वो नैनोमीटर में है, तो यहां पर है एंगस्ट्रॉम। तो आपको यूनिट कन्वर्जन आना चाहिए, तो उसकी मैं आपको ट्रिक बता देता हूं हाथों हाथ। यूनिट कन्वर्जन कई बच्चों के लिए बहुत मुश्किल काम होता है, लेकिन यहां पर All Rounder BSS के जो स्टूडेंट है उनके लिए बाएं हाथ का खेल होगा। चलिए ट्रिक याद करते हैं। पहले तीन लड़कियों का नाम याद रख लो, मिली, सेंटी, डेसी। तीन देवियां हैं। कौन सी देवी? मिली देवी, सेंटी देवी और डेसी देवी। और तीन लड़के हैं जिनका नाम है डेका सिंह, DECA डेका, अगला है हेक्टो सिंह, डेका सिंह, हेक्टो सिंह और अगला है किलो सिंह। नाम से लग रहे लड़के हैं, डेका, हेक्टो, किलो, और लड़कियां मिली, सेंटी, डेसी। और बीच में आ जाएगी आपकी यूनिट। यूनिट में हम क्या पढ़ सकते हैं, एक यूनिट क्या हो सकती है, ग्राम भी होती है, मीटर भी हो सकती है और लीटर भी हो सकती है। तो आगे कुछ भी है उससे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब उसके आगे मिलीग्राम लग जाएगा, सेंटीग्राम, डेसीग्राम, इस तरीके से। और इनके बीच में जो गैप होता है वो कितने कितने का गैप होता है, टेन टेन का गैप होता है, ठीक है। तो जो मिली होता है, जो यूनिट होता है उसका होता है टेन की पावर जीरो, डेसी मीन्स टेन की power minus one, centi means ten की power minus two, milli means ten की पावर माइनस थ्री। टेन की पावर माइनस थ्री मतलब one upon thousand. Deca means ten की पावर वन, हेक्टो मीन्स टेन की पावर टू, किलो मीन्स टेन की पावर थ्री, हो गया ना हजार, है ना। इससे आगे भी होती है चीजें, किलो के आगे जैसे मेगा, है ना, टेन की पावर सिक्स, टेन की पावर नाइन हो जाएगा गीगा, ठीक है, टेन की पावर ट्वेल्व टेरा। अब जब हम माइनस में चलेंगे या मिली तक आ गया, मिली के आगे हो जाएगा टेन की पावर माइनस थ्री से आगे माइनस सिक्स, माइनस सिक्स क्या हो जाएगा आपका माइक्रो, जिसको इस तरह से शो कर सकते हैं। टेन की पावर माइनस नाइन, टेन की पावर माइनस नाइन हो जाएगा नैनो, टेन की power minus twelve, nano means छोटा, ठीक है, टेन की पावर नैनो टेक्नोलॉजी जिसके बारे में बात करते हैं, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व पिको, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व और टेन की पावर माइनस नाइन के बीच में आता है टेन की पावर माइनस टेन, जिसको हम कहते हैं एंगस्ट्रॉम। तो यहां पर ये जो यूनिट दे रखी है, ए के ऊपर जो सर्कल कर रखा है, ये एंगस्ट्रॉम में दे रखी है। असली में जो नैनोमीटर में ह्यूमन आई की जो, अ, सेंसिबल वेवलेंथ होती है वो होती है आपके 555 नैनोमीटर। तो जब एंगस्ट्रॉम में कन्वर्ट करना है तो 10 उसमें एक्स्ट्रा लगा देंगे, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा बी, 550, 550 angstrom. So this is our correct answer. चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है हमारा 78। समझ में आ रहा है बच्चों? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 78, which of the following is not a part of an atom. निम्न में से कौन सी चीज जो है एटम का पार्ट नहीं है? एटम स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है, A T O M atom, उसका उल्टा पढ़ो एम ओ टी ए मोटा, तो मोटा का उल्टा सबसे छोटा, atom is the smallest particle, ठीक है। हालांकि इसके आगे सब पार्टिकल्स है, लेकिन जॉन डाल्टन ने कहा था स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, तो उस रेंज में मैं कह रहा हूं। तो एटम सबसे स्मॉल नहीं है क्योंकि इसके अंदर भी सब पार्टिकल्स पाए जाते हैं। कौन कौन से सब पार्टिकल्स पाए जाते हैं उनके बारे में हम बात कर रहे हैं।
तो कह रहा है which of the following part is not a part of atom. तो एटम को अगर हम जाने तो एटम को हम दो टाइप्स पे डिवाइड कर सकते हैं, एटम को दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक उसका जो होगा, एक होगा उसका जो एटम है, एटम ATOM, इसके दो पार्ट्स कर सकते हैं। एक तो उसका न्यूक्लियस रीजन, ठीक है, दूसरा है उसका हम बात कर सकते हैं सेल या फिर ऑर्बिट्स, सेल्स या फिर ऑर्बिट्स। ओके, तो न्यूक्लियस होता है, इसमें दो चीजें पाई जाती है, एक तो आपका पाया जाता है प्रोटॉन और दूसरी चीज पाई जाती है आपका न्यूट्रॉन, ठीक है, और ऑर्बिट के अंदर पाए जाते हैं आपके इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ये तीन चीजें हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। इसके अंदर ये कह दिया फोटॉन। फोटॉन जो होता है वो एटम का पार्ट नहीं होता है। कोई भी एटम होता है उसके ऊपर जो सनलाइट गिरती है, सनलाइट गिरती है जिसे इलेक्ट्रॉन एनर्जी गेन कर लेता है, वो किसके फॉर्म में आता है? फोटोन के फॉर्म में आता है। पैकेट्स होते हैं सनलाइट के, उसके फॉर्म में आते हैं, वो फोटोन होता है, वो बाहर से आता है, उसके अंदर का पार्ट नहीं होता। ये मेहमान है ना कि मेंबर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा नॉट द पार्ट, इसका आंसर हो जाएगा हमारा D. So photon is the not the part of an atom. इसके पार्ट्स कौन है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहां पाए जाएंगे? न्यूक्लियस के अंदर। और जो फोटॉन है वो सॉरी, और जो इलेक्ट्रॉन है वो बाहर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करेंगे। This is a simplest structure. Next जो हमारा क्वेश्चन नंबर 79 है, इसके अंदर 79 क्वेश्चन के अंदर हमसे कह रहा है कि a single type of atom is found in. Single type मतलब अकेला, सिंगल टाइप मतलब अकेला, किसी के साथ उसने ना तो रिएक्शन किया है, ना कोई कंपाउंड बनाया है, ना कोई मिक्सचर बनाया है, ठीक है, अकेला। जब अकेला होगा तो ना तो वो कंपाउंड के फॉर्म में पाया जाएगा, ना वो मिक्सचर के फॉर्म में जाएगा, पाया जाएगा, नेटिव एलिमेंट के फॉर्म में, मतलब जो इसके वास्तविक स्वरूप में जो पाया जाएगा उसके अंदर एटम जो होगा हमेशा सिंगल रहेगा। वरना अगर जो एलिमेंट्स है जैसे कि हाइड्रोजन है, लिथियम है, ये जल्दी से जल्दी अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करते हैं इलेक्ट्रॉन गेन करके, तो ये जब नेटिव स्टेट में रहेंगे, जब इनके पास में कुछ नहीं रहेगा तभी ये अपने आप को क्या करेंगे, सिंगल पास पाए जा सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। तो ये था क्वेश्चन नंबर 79। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, वो है हमारा question number 80। Which of the following is an example of chemical change. निम्न में से कौन सा जो उदाहरण है वो एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। चलिए इसमें यह कह रहा है, देखो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए केमिकल चेंज और फिजिकल चेंज में डिफरेंस क्या है। तो केमिकल चेंज होता है उसकी चार प्रॉपर्टीज होती है कि न्यू सब्सटेंस बनता है, मोस्टली जनरली वो कैसे होते हैं, इरिवर्सिबल होते हैं, है ना। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज होती है, उसमें इवोल्यूशन ऑफ गैस होता है, गैस निकलती है और साथ में क्या होता है उसका कलर चेंज हो जाता है, तो ये कुछ प्रॉपर्टीज होती है केमिकल चेंज की। फिजिकल चेंज में मोस्टली सिर्फ स्टेट चेंज होती है, जब कोई न्यू सब्सटेंस नहीं बनता है। अब हम बात करेंगे जैसे कि इसके अंदर जो ऑप्शन दे रहे हैं तो उन ऑप्शन को हम अंडरलाइन करके देखते हैं। फर्स्ट हम पढ़ते हैं कि dispersion of white light into seven colours. अब व्हाइट लाइट को प्रिज्म जो है सेवन कलर्स में रख डिस्पर्स तो कर देता है, अगर हम उस प्रिज्म को वापस उल्टा रखेंगे तो वापस किस में कन्वर्ट हो जाएगा, व्हाइट लाइट में। इसको मैं आपको डायग्राम के साथ समझा देता हूं। माना कि ये हमारा प्रिज्म है, यहाँ पर ये प्रिज्म है और ये प्रिज्म क्या कर रहा है, इसके अंदर जो लाइट आ रही है सेवन कलर्स में इसने क्या कर दिया, डिस्पर्स कर दिया। यहाँ पर उल्टा प्रिज्म लगाएंगे तो वापस ये सेवन लाइट्स जो सेवन कलर्स होंगे सिंगल में हो गया, तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस हो गया, तो ये तो फिजिकल चेंज हुआ। नेक्स्ट कह रहा है softening of vegetable when cooked. इसके देखो जिस तरह से इसने एग्जांपल दिया उससे लग नहीं रहा है कि क्या है, खाना गर्म ही तो किया है, ठीक है, उसको उबाला ही तो है, इसमें कोई केमिकल चेंज थोड़े ना होगा। लेकिन बच्चों उसके जो टेस्ट में चेंज आ गया, ऑर्डर में चेंज आ गया। कच्चे आलू को आप, पक्के हुए आलू को वापस आप कच्चा आलू नहीं बना सकते, तो उसकी जो प्रॉपर्टीज में चेंज आ गया, इसलिए हम कहेंगे जो बी है ये केमिकल चेंज है। अगला क्या है, क्यों नहीं है वो केमिकल चेंज, उसके बारे में बात करते हैं। ये कह रहा है वेट सॉइल लैंप, ठीक है, वेट सॉइल लैंप। तो कुल मिलाकर ये बात कर रहा है, दिए की बात कर रहा है, ठीक है, या फिर जो लैंप है वो जब उसे सूखा हो जाएगा तो वो बिखर जाता है, तो उसको हम वापस क्या कर सकते हैं, उसको वापस आ, उसकी शेप को मोल्ड करके वापस कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट कह रहा है dissolving of salt in water. Salt को हम पानी में डिसॉल्व कर रहे हैं तो वापस इवेपोरेशन करेंगे तो पानी अलग आ जाएगा और डिस्टिलेशन के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, सॉल्ट को भी अलग कर सकते हैं। तो ये सारे जो है ए, सी और डी रिवर्सिबल प्रोसेस है। इरिवर्सिबल जो इसमें प्रोसेस है वो कौन सा है, हमारा बी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बच्चों बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, वो है हमारा क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर जो 81 है इसके अंदर कह रहा है which of the following is are is या फिर आर द एग्जाम्पल या examples of chemical change. Chemical change के कौन से एग्जाम्पल है? तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि केमिकल चेंज जो होते हैं वो कैसे होते हैं, इरिवर्सिबल होते हैं, जनरली इरिवर्सिबल होते हैं। और जो फिजिकल चेंज होते हैं वो मोस्टली कैसे होते हैं, रिवर्सिबल होते हैं। पहला कह रहा है क्रिस्टलाइजेशन ऑफ सोडियम क्लोराइड। अब सोडियम क्लोराइड का क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टल कब बनते हैं सोडियम क्लोराइड के, पहले आपको वो पता होना चाहिए। जो सोडियम क्लोराइड होता है उसका फॉर्मूला होता है NaCl, common salt भी बोलते हैं। इसके साथ में जब वाटर अटैच्ड होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, जब उसके साथ क्या अटैच्ड हो बेटा, water, water of crystallization attached हो तब हमें कि, किस शेप में दिखता है, क्रिस्टल शेप में दिखता है। जैसे ही अगर हम इसको गर्म करेंगे, गर्म करेंगे तो ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन इसका रिमूव हो जाएगा, तो ये वापस डीक्रिस्टलाइज हो जाएगा। तो ये ये कैसा प्रोसेस है, रिवर्सिबल प्रोसेस है, इसलिए हम इसको केमिकल चेंज नहीं कह सकते। मेल्टिंग ऑफ आइस, आइस का पिघलना, बर्फ का पिघलना, ये टेम्परेचर के कारण होता है, सॉलिड, सॉलिड से लिक्विड में आ रहा है। हम वापस इसको कूल करके इसको फ्रिज में रखने पर, रेफ्रिजरेटर पे रखने पर ही वापस वो लिक्विड जो है आइस बन जाएगा, तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा।
ठीक है, नेक्स्ट जो है वो है सॉरिंग ऑफ मिल्क, दूध का फट जाना, दूध का खट्टा हो जाना, दूध का फट जाना। क्या फटे हुए दूध से वापस आप सही दूध बना सकते हो? सर सुई धागा लेके शुरू मत हो जाना। यहां पर ये जो प्रोसेस है इसके अंदर हम फटे हुए दूध से, पनीर से वापस दूध नहीं बना सकते, इसलिए ये प्रोसेस जो है रिवर्सिबल प्रोसेस नहीं है, इरिवर्सिबल प्रोसेस है। तो हमारा जो इसका आप ज्यादातर बच्चे क्या करेंगे, हाँ थ्री दिख रहा है तो सी कर देंगे, लेकिन आपको पहले ऑप्शन देखना है कि सी जो ऑप्शन है वो किस में है, क्योंकि यहां पर जो ऑप्शन दिए वो दिए हुए हैं वो इस तरीके से दिए हुए हैं। ऑप्शन दिए हुए हैं आपके इसमें देखो बच्चों, पहले कह रहा है select the correct answer using the code given below. पहला के ऑप्शन है हमारा first and second only, first और सेकंड करेक्ट है, लेकिन हमें पता है फर्स्ट और सेकंड तो रॉन्ग है। बी इसमें कह रहा है थर्ड ओनली, और हमारा ऊपर सेकंड में था मेल्टिंग ऑफ आइस, लेकिन बी में थर्ड ओनली डाला है, तो ज्यादातर बच्चे इसका सी करके आ जाते हैं बिना ऑप्शन को देखे। तो पहले आपको ऑप्शन को देखना है कि वो यह कौन सा है, है या नॉट बोल रहा है, या ऑल ऑफ these आ रहा है, या नॉन ऑफ these आ रहा है, टू एंड थ्री वो आगे पीछे करेगा। जैसे क्वेश्चन है कि उसके ऑप्शन वन टू थ्री फोर है, तो टू की जगह डी दे देगा, थ्री की जगह ए दे देगा। तो आपको ऑप्शन सही से पढ़ना है। 99% बच्चे यही गलती करते हैं कि ऑप्शन सही से नहीं पढ़ते हैं, तो हमें ऑप्शन सही से पढ़ना है, वहां आपकी धैर्य की परीक्षा भी होती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी, जो कि क्या है, थर्ड ओनली। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, जो है हमारा क्वेश्चन नंबर 82। प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करती जी करते रहिए, लाइक करते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा ऐसे आपके लिए और ज्यादा वीडियोस बनाने के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 में कह रहा है which of the following is not a matter. इनमें से कौन सी चीज है जो मैटर नहीं है, पदार्थ नहीं है। मैटर क्या होता है? Matter is anything which occupy space. Matter वो चीज होती है जो क्या करती हो, स्पेस ऑक्यूपाई करती है, उसका कुछ ना कुछ मास होता हो, ठीक है। एयर के अंदर पार्टिकल्स होते हैं, जैसे कि हीलियम है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, इनका कुछ ना कुछ मास होगा, तो एयर भी मैटर है। स्पेस घेर रही है क्योंकि बैलून है, उसके अंदर हम हवा भरते हैं, तो एक टाइम आता है उसके बाद उसके अंदर वो बैलून फूट जाता है, ज्यादा हवा नहीं जा सकती, मतलब एयर स्पेस तो घेर रही है, ठीक है। वाटर, वाटर की जो भी क्या होती है कैपेसिटी होती है, ऐसा था नहीं एक गिलास के अंदर आप कितना भी पानी डालते जाओ डालते जाओ वो भी क्या करेगा, स्पेस तो घेरेगा, ठीक है। सॉइल भी आपके स्पेस घेरेगी। सनलाइट है, सनलाइट कोई इस, आपके इस टाइप का मैटर नहीं है क्योंकि इसका कोई पर्टिकुलर मास नहीं है। तो हम कह सकते हैं हमारा जो इसका आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 82 का वो होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। फटाफट क्वेश्चन को समझते चलिए और वीडियो को शेयर करते रहिए। जो क्वेश्चन नंबर हमारा 83 है, क्वेश्चन नंबर 83 में कह रहा है the element found maximum in the soil layer is. Soil layer के अंदर कौन सा एलिमेंट सबसे ज्यादा पाया जाता है? इसमें बच्चे गलती कहां करते हैं? बच्चे गलती यहां करते हैं कि वो उन्होंने।
उनको ये रटा हुआ होता है कि एटमॉस्फेयर में कौन सा ज्यादा पाया जाता है, तो वो तो कह रहे हैं हाँ भाई एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन ज्यादा होता है, तो ये बी करके आ जाते हैं। असली में ये पूछ रहा है सॉइल के अंदर, अर्थ के क्रस्ट के अंदर कौन सी चीज ज्यादा पाई जाती है। तो इसका मैं आपको डेटा अवेलेबल करवा देता हूं। जो हमारे सॉइल होती है उसके अंदर ऑक्सीजन है वो आपके पाई जाती है सबसे ज्यादा, ऑक्सीजन जो है वो सबसे ज्यादा पाई जाती है। ऑक्सीजन की जो क्वांटिटी होती है वो सॉइल के अंदर होती है 46.8%। ऑक्सीजन कितना परसेंट पाया जाता है बच्चों? 46.8% ऑक्सीजन पाया जाता है। जो नेक्स्ट है इसके अंदर वो है कि सिलिकॉन, जैसे ही जो मिट्टी होती है वो सिलिकॉन और ऑक्सीजन से मिलकर बनी होती है। सिलिकॉन जो है एस आई एटॉमिक नंबर 14, ये फॉर्मूला होता है मिट्टी का। तो सिलिकॉन जो होती है वो पाई जाती है आपके 27.2%। बाकी जो चीजें इनसे कम पाई जाती है, तो सबसे ज्यादा कौन सा होगा, इसका आंसर क्या होगा हमारे पास? ए, ऑक्सीजन। और भी कई चीजें हैं जैसे कि आपके कैल्शियम है वो 3.65%, कार्बन है 0.6%, लेकिन इनका नंबर तो आएगा नहीं मैग्नीशियम और नाइट्रोजन का। तो हमारे पास जो सॉइल के अंदर पूछा जाए, सॉइल लेयर्स के अंदर पूछा जाए, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों? ऑक्सीजन, ना कि नाइट्रोजन। और कई बच्चे इसलिए कंफ्यूज हो जाते हैं कि हाँ भाई सिलिकॉन, इसका एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर जो फॉर्मूला होता है मिट्टी का वो सिलिकॉन होता है, तो कई बच्चे सिलिकॉन टिक करके आ जाते हैं। पर जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑक्सीजन होगा, इसका ए 83 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84। हाँ तो बच्चों हम डिस्कस कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा क्वेश्चन नंबर है 84। क्वेश्चन नंबर जो 84 है इसके अंदर ये कह रहा है कि which one of the following pairs of metals constitutes the lightest metal, constitute the lightest metal, सबसे हल्का मेटल कौन सा है और सबसे हैवी मेटल कौन सा है। तो हल्का मेटल जो लाइटेस्ट है वो और हैवी मेटल हमें एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग नहीं जाना है। इसके अंदर हम किसके थ्रू बात करेंगे? डेंसिटी के थ्रू बात करेंगे। डेंसिटी क्या होता है? किलोग्राम। डेंसिटी का जो यूनिट होती है, डेंसिटी की यूनिट वो होती है KG per metre cube, KG per metre cube. क्योंकि जो फॉर्मूला होता है डेंसिटी का वो होता है mass upon volume, mass upon volume. तो यहां पर जो सबसे कम डेंसिटी होती है वो होती है लिथियम की, और सबसे आ, कम डेंसिटी लिथियम की होती है। लिथियम के ऑप्शन कितना है, किसमें दिखा रहा है लिथियम? एक तो दिखा रहा है आपके बी के अंदर लिथियम दिखा रहा है और एक दिखा रहा है ए के अंदर। अब बात आती है मरकरी और ऑस्मियम की। तो मरकरी जो है, मरकरी जो है इसका एटॉमिक मास जो है वो ज्यादा हो सकता है। मरकरी का क्या हो सकता है बच्चों? एटॉमिक मास ज्यादा हो सकता है, लेकिन जो ऑस्मियम है उसकी डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है, इस कारण जो हैवीएस्ट मेटल होगा इसके अंदर और लाइटेस्ट मेटल होगा उनका कॉम्बिनेशन कहां मिल रहा है हमको? बी ऑप्शन में मिल रहा है। तो 84 का आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगर फैक्ट्स की बात करें तो ऑस्मियम की जो डेंसिटी है ऑस्मियम की जो डेंसिटी है वो है 22590 केजी पर मीटर क्यूब। और अगर हम मरकरी की बात करें, अगर हम मरकरी की बात करें तो वो तो सिर्फ है 13.6 ग्राम पर मीटर क्यूब, है ना। तो कहां, ये तो सिर्फ ग्राम पर मीटर क्यूब है और ये है किलोग्राम पर मीटर क्यूब। तो सबसे हाईएस्ट डेंसिटी किसकी हो जाएगी, किसकी हो जाएगी बच्चों? ऑस्मियम की। और लिथियम की जो डेंसिटी है वो है 0.534 ग्राम पर मीटर क्यूब, बहुत ही कम इसकी डेंसिटी है। तो हमारा जो आंसर होगा इसके अंदर वो हमारा कौन सा हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा बेटा? बी। बी ऑप्शन में क्या बता रहा है वो? लिथियम एंड ऑस्मियम। किस बेसिस पे बताया हमने? डेंसिटी के बेसिस पे बताया। तो चलिए जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है बी, उस लिथियम एंड ऑस्मियम पे करेक्ट कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्या कह रहा है हमें? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which is the hardest in the following. इन सब में सबसे हार्डेस्ट कौन सा होता है? तो नॉर्मली हमारी जो थिंकिंग होती है वो हमें सोचते हैं कि मेटल हार्ड होगा, लेकिन केमिस्ट्री है और केमिस्ट्री का दूसरा नाम है एक्सेप्शन। एक्सेप्शन मतलब अपवाद। तो इस क्वेश्चन में जो हमसे पूछ रहा है कि which is the hardest in the following, question number 85 में कह रहा है which is the hardest of the following, निम्न में से कौन सा सबसे कठोर वस्तु है। तो सबसे कठोर जो होगा, एक तो दे रहा है इसके अंदर डायमंड, एक दे रहा है ग्लास, एक दे रहा है क्वार्ट्ज और एक प्लेटिनम। तो इसका जो आंसर है वो एक नॉन मेटल है जो कि एलोट्रॉप ऑफ कार्बन है, कार्बन का ही रूप है। तो उसका जो करेक्ट आंसर होगा हमारा क्या हो जाएगा बच्चों? ए। डायमंड इतना हार्ड होता है कि ये जो ग्लास कटिंग वगैरह होती है, ग्लास वगैरह कट किए जाते हैं, मेटल्स को कट किया जाता है, उसके अंदर भी डायमंड के आगे टिप लगाई जाती है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों? ए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका 86, the plates of the plates of galvanised iron. यहां पर गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस किया जाता है आयरन के ऊपर ताकि उसको कोरोजन से बचाया जा सके, कोरोजन से बचाया सके, उसके ऊपर जंग ना लगे, उसके ऊपर वो रस्ट में कन्वर्ट ना हो। एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है उससे और जो मॉइस्चर प्रेजेंट है, वाटर प्रेजेंट है उससे, तो उसके ऊपर हम एक लेयर चढ़ा देते हैं। वो किस मेटल की चढ़ाते हैं जिससे कि वो रस्ट बनने से रुक जाए। तो इसके अंदर ऑप्शन है लेड है, क्रोमियम है, जिंक है और बंक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? जिंक। जिंक की प्लेटिंग चलाई चढ़ाई जाती है। इस इस प्रोसेस को हम बोलते हैं गैल्वेनाइजेशन। एटमॉस्फेयर एयर को गैला बना देते हैं। कैसे गैला बनाते हैं? उसके ऊपर जिंक चढ़ा देते हैं कि ऊपर से लगता है उसको जिंक है और अंदर क्या रहता है? हमारे आयरन रहता है। तो गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस के अंदर हम किसकी प्लेटिंग करते हैं? जिंक की। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर 86 है इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? जिंक।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87 है, galvanised iron is coated with. तो सीधा इसको हम दूसरे फॉर्म में भी ले सकते हैं, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? जिंक, ना कि एल्यूमिनियम, सिल्वर और गैलेना। ठीक है, ज्यादातर बच्चे कहाँ यहाँ पर कंफ्यूज क्यों होते हैं? क्योंकि हाँ गैल्वेनाइज दिख रहा है, इसके जैसा सेम वर्ड क्या दिख रहा है, गैलेना, तो ये गलत करके आ जाते हैं। करेक्ट आंसर कब दे पाओगे? जब आपको सही कंसेप्ट पता हो। इसलिए आपको पूरे वीडियोस जो हमारे प्रीमियम वीडियोस हैं उनको देखिए, उनको समझिए, तो आपको ये कुछ ना लग, कुछ नहीं लगेंगे। जिस तरह से मैं आप सॉल्व करता जा रहा हूं, आप मुझसे भी ज्यादा फास्ट करते जाएंगे, क्योंकि मेरे को एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, आपको एक्सप्लेन भी नहीं करना पड़ेगा। तो बहुत कम टाइम आप यहाँ पर लगेगा आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर 88 है हमारा। उसमें कह रहा है which of the following is made up of carbon only, जो सिर्फ कार्बन से बना हो, कार्बन से बना हो। तो कार्बन से जो बना होता है वो कार्बन के एलोट्रॉप्स होते हैं, जैसे कि डायमंड है, ग्रेफाइट है, फुलरीन है। तो इस टाइप का एक और एग्जांपल है जिसका नाम है ग्रेफीन। ग्रेफीन की जो स्ट्रक्चर होती है वो किससे मिलकर बनी होती है बच्चों? कार्बन से मिलकर बनी होती है। इस टाइप से हेक्सागोनल स्ट्रक्चर होती है जिसमें छह कार्बन पाया जाता है और ये आपस में एक दूसरे से क्या होती है, इस तरीके से कनेक्ट होती है। ऐसी सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर जो ऐसे कर करके सिलेंडर बनाते हैं, है ना, सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर बनाते हैं, इस तरह से पूरा सिलेंडर बना देते हैं यूं इस तरीके से ऐसा गोल गोल करके। तो ये जो है ग्रेफीन काफी हल्का भी होता है और इसमें ये सिर्फ किससे बना होता है, कार्बन से बना हुआ होता है। तो इसके जो ऑप्शन ये केवलार, लेक्सान, स्पाइडर सिल्क ये नहीं होगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, सी। ठीक है, तो अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो आपको एक सेकंड भी नहीं लगेगा सही ऑप्शन आने, सही ऑप्शन पर पहुंचने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, वो है हमारा क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 में कह रहा है which of these is not an additional form of carbon. Carbon का एडिशनल फॉर्म नहीं है। तो अभी जैसा हमने डिस्कस किया कि हमें पता है कि डायमंड जो है, डायमंड जो है वो क्या है, डायमंड क्या है आपका, एक एलोट्रॉप ऑफ कार्बन है, ग्रेफाइट है, फुलरीन है, ऑक्सो कार्बन। एलोट्रॉप क्या होता है, एलोट्रॉप की डेफिनेशन, डेफिनेशन क्या होती है कि उसकी जो फिजिकल प्रॉपर्टी जो होती है एलोट्रॉप की क्या होती है बेटा, फिजिकल प्रॉपर्टी वो तो क्या होती है, डिफरेंट होती है, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, सेम। तो जब ऑक्सीजन आ जाएगा तो उसकी केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी, इस कारण ये जो है एडिशनल फॉर्म ऑफ कार्बन नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा कि जो कौन सा नहीं है, तो इसके अंदर ऑक्सो कार्बन नहीं है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 90 में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 में हमसे क्या पूछ रहा है, ये कह रहा है कि the study of the flower, the study of flower is known as. Flower के बारे में जो हम डिटेल स्टडी करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, अलग अलग ब्रांचेज होती है बायोलॉजी की, और बायोलॉजी की जो ब्रांचेज होती है उसके अंदर जिस ऑब्जेक्ट की स्टडी करते हैं उसका पर्टिकुलर नेम होता है। पहला इसके अंदर ऑप्शन आ रहा है फ्रेनोलॉजी, पहला इसके अंदर ऑप्शन आ रहा है क्वेश्चन 90 में फ्रेनोलॉजी। जो फ्रेनोलॉजी होती है वो होती है आपके स्टडी ऑफ स्कल, खोपड़े की study, study of skull, skull जो आपके ब्रेन क्रेनियम में पाया जाता है स्कल, स्कल के अंदर बात करते हैं। नेक्स्ट है फ्लोरिकल्चर। तो ये काफी इसके नाम से भी हमें हिंट मिल रहा है, लेकिन कभी-कभी क्वेश्चंस में वो डाउट पैदा करने के लिए दे देता है, लेकिन इसका सही इसका आंसर क्या होगा? फ्लोरिकल्चर होगा। एस्ट्रोलॉजी जो होता है, एस्ट्रोलॉजी जो किससे रिलेटेड होता है? रिलेटेड एग्रोस्ट्रोलॉजी। ये क्या एस्ट्रोलॉजी अलग चीज होती है, ये क्या है एग्रोस्ट्रोलॉजी। एग्रोस्ट्रोलॉजी होती है वो आपके रिलेटेड होती है ग्रासेज से, अलग अलग ग्रासेज के बारे में स्टडी करते हैं तो वो क्या कहलाता है? Agrostology. Agro means related to agriculture आ गया है ना। अब नेक्स्ट है पेलिनोलॉजी, ठीक है, इस क्वेश्चन में और कंसेप्ट भी लेके चलते हैं। पेलिनोलॉजी जो होता है वो किससे रिलेटेड होता है? वो होता है पॉलिन ग्रेन से रिलेटेड। पॉलिन ग्रेन्स जो फ्लावर में पाए जाते हैं उसके पर्टिकुलर उसके पर्टिकुलर के बारे में जब हम स्टडी करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? पेलिनोलॉजी। तो हमारा इसका जो करेक्ट आंसर है, हमें खाली फ्लावर के बारे में बताना था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, फ्लोरिकल्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 में हमसे पूछ रहा है the scientific study of insect. Insect की जो हम साइंटिफिक स्टडी करते हैं, इंसेक्ट के बारे में हम और जानने की कोशिश करते हैं, तो उसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसके अंदर चार ऑप्शन दे रखे हैं, ए बी सी डी। तो क्वेश्चन नंबर जो 91 है उसका जो फर्स्ट पार्ट है इक्थियोलॉजी, जो कि किससे रिलेटेड होता है? फिशेस से रिलेटेड होता है। किससे रिलेटेड होता है बच्चों? फिशेस से, ठीक है। तो हमें बात करनी है किसकी? इंसेक्ट की, तो ये तो हो गया फिश से रिलेटेड। नेक्स्ट है एंथोमोलॉजी। नेक्स्ट क्या है? एंथोमोलॉजी। तो ये हमारा करेक्ट आंसर है क्योंकि ये किसकी स्टडी करवाता है? हमें इंसेक्ट्स की स्टडी करवाता है। नेक्स्ट है पैरासाइटोलॉजी, जी हमें किसके बारे में बताता है? पैरासाइट्स के बारे में बताता है। पैरासाइट्स क्या होते हैं? जो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म जो होता है, कोई भी ऑर्गेनिज्म है दूसरे के ऊपर जिंदा रहता है, उसके न्यूट्रिएंट्स उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, वो पैरासाइट्स कहलाते हैं। और जो डी ऑप्शन है हमारे पास मेलेकोलॉजी, जो मोलस्कस होते हैं, जैसे कि जो स्नेल वगैरह होते हैं जिनके ऊपर वो कैल्शियम कार्बोनेट की बड़ी सी कवरिंग पाई जाती है, है ना, तो वो उसकी जो स्टडी होती है वो मेलेकोलॉजी में आती है। तो हमारा जो इसमें करेक्ट आंसर होगा क्या होगा बच्चों? बी। इसका नाम क्या है? एंटोमोलॉजी, ठीक है। तो इसके यहाँ ऊपर हम राइट कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 में हमसे क्या पूछ रहा है कि Darwin's theory of natural selection, Darwin's theory of natural selection क्या थी, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि कोई भी एलिमेंट है वो आगे आगे कब बढ़ता है, अपने आप को नेचर किसको सेलेक्ट करेगी जिंदा रहने के लिए, कौन इस संसार में जिंदा रह सकता है, तो वो किस चीज के ऊपर बेसिस थी। अगर कोई ऑर्गेनिज्म सबसे पहले अगर अपना रिप्रोडक्शन ही ज्यादा नहीं करेगा तो उसकी प्रजाति धीरे धीरे वैसी समाप्त हो जाएगी, इसलिए ओवर प्रोडक्शन उसके लिए जरूरी था, ठीक है। तो इसका जो ए ऑप्शन कह रहा है ओवर प्रोडक्शन, ये सही लग रहा है। नेक्स्ट क्या कह रहा है? Struggle for existence and variation, अपने आप की जो एग्जिस्टेंस है, अपने आप को इस संसार में मौजूद रखना और अपने आप के अंदर वेरिएशन लाना। यहाँ एग्जिस्टेंस के मतलब अपने आप को अपने आप को ढालना, किसके अकॉर्डिंग ढालना, वातावरण के अकॉर्डिंग ढालना, ठीक है। और अपने आप को दूसरों से लड़के हमें हर कंडीशन के लिए अपने आप को रेडी रखना। और वेरिएशन के बार, बारे में बात कर रहा है। वेरिएशन का मतलब उसके जो जीन्स होते हैं, उसके हार्मोन्स होते हैं, उसके अंदर चेंज आते रहना चाहिए, ताकि कोई अगर वेरिएशन में चेंज नहीं आएगा, जैसा पिता होगा एग्जैक्ट सेम कॉपी अगर उसका पिता बेटा होगा तो उसके अंदर जो चेंज आने आने चाहिए वो चेंज नहीं आएंगे, तो समय के साथ जो बदलाव होंगे वो उसमें बॉडी में नहीं पाए जाएंगे, तो उसकी डेथ हो जाएगी, वो अपने आप को नहीं सर्वाइव कर पाएगा। पुराने टाइम के अकॉर्डिंग और नए टाइम के अकॉर्डिंग उसके आपको अपने आप में चेंजेस लाने पड़ेंगे। तो वेरिएशन जो होंगे, अगर उसकी बॉडी में एक परसेंट ऐसा जब आएगा, जब उसकी डीएनए कॉपी करने में चेंज रहेगा, थोड़ा एक परसेंट अलग रखेगा अपने आप को, जब वो एक दूसरे पेरेंट से कॉपी होता है डॉटर सेल के अंदर, तो वो वेरिएशन कहलाता है। सर्वाइवल टू द फिटेस्ट, अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को फिट रखना, अपने आप को सेट रखना। तो जो नेचर के अकॉर्डिंग अपने आप को सेट कर लेता है वो सर्वाइव करता है, जो नहीं कर पाता है वो समाप्त हो जाता है। तो ये तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका हम क्या करेंगे, ऑल ऑफ the above. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हु प्रोपाउंडेड, हु प्रोपाउंडेड किसने बारे किस बताया था सबसे पहले about the theory of evolution. तो थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन का नाम आते ही सबसे पहले हमारे दिमाग में क्या आना चाहिए बच्चों, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन के अंदर बताइए क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास। स्पेंसर है, डार्विन है, वॉलेंस है एंड हकले है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा डार्विन होगा। क्या होगा बच्चों, डार्विन, क्योंकि डार्विन ने ही थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन के बारे में बताया था। जो डार्विन है इसका पूरा नाम क्या है, चार्ल्स डार्विन। सीडी से याद रखोगे, सीडी सीडी करते हुए हम इवोल्यूशन के ऊपर पहुंचते हैं, चार्ल्स डार्विन। दूसरे की तरफ हमें कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 में हमसे ये पूछ रहा है कि ऑफ द फॉलोइंग, निम्न में से which one is not a fish, इनमें से कौन सी चीज मछली नहीं है। अब हम यहां देख रहे हैं स्टार फिश के पीछे भी फिश लिखा हुआ है, सौ फिश के पीछे भी फिश लिखा हुआ है, है ना। इसके और उसके बाद में कह रहा है पाइप फिश, इसके पीछे भी फिश लिखा हुआ है, और गिटार फिश, सबके पीछे फिश लिखा हुआ है। तो कोई फिश है या नहीं है तो ये हमें पता चलता है, यानी उसके किंगडम के अकॉर्डिंग पता लगता है। किंगडम के बाद में हमें इसके क्या करना पड़ता है, उसका आ, कौन सा किंगडम है, कौन सा, इसके लिए मैं आपको ट्रिक बता देता हूं। उस ट्रिक को आप याद रखना है, जिसमें बस पूर्ण सिंह को याद रखना है आपको। पूर्ण सिंह वर्ड याद रख दिया तो आपको पूरा याद हो जाएगा। इसकी जो किंग है, ट्रिक है वो है कुंवर पूर्ण चाइल्ड ऑफ गंगा सिंह। मेरे फादर का नाम गंगा सिंह है, तो ये ट्रिक याद रखनी है। के का मतलब है किंगडम, कि उसका किंगडम कौन सा है पहले वो पता करो, उसको कैटेगराइज करना पड़ता है। पी का मतलब उसका फाइलम कौन सा है वो पता करो। सी का मतलब उसकी क्लास कौन सी वो पता करो। ओ का मतलब उसका order, O R D E R, किस ऑर्डर में पाया जाता है, ठीक है, फिर किस फैमिली में पाया जाता है। तो ये हम क्या करते हैं, जो दुकानदार होता है वो अपने सामान को अलग अलग रखता है, या फिर खाने की चीज या साबुन वगैरह सब एक तरफ रख देता है, वो डिस्ट्रीब्यूट करता है कि ये चीज इधर है, ये चीज इधर रखनी चाहिए। तो हम इतने सारे ऑर्गेनिज्म थे, सबको अच्छे से स्टडी करना था, तो उन सबको हमें अलग अलग कैटेगरी में बांटना था। ये इस किंगडम में, ये साम्राज्य में ये रहेंगे, उसके बाद में ये अलग अलग फाइलम होगा, इस फाइलम में ये पाया जाएगा, ठीक है। फिर जी का मतलब होता है जीनस या जीन्स, या लास्ट में क्या हो जाएगा, स्पीसीज, किस प्रजाति में पाया जाएगा। तो जो फिशेज है उसको अगर हमें चेक करना है तो हमें फाइलम में बात करना पड़ेगा, इनके फाइलम के बारे में स्टडी करना पड़ेगा। तो मोस्टली जो फिशेज होती है, मोस्टली जो फिशेज होती है वो कौन से आ, आ, फाइलम में पाई जाती है? वो पाई जाती है एकिनोडर्माटा। किसमें पाई जाती है बेटा? एकिनोडर्मेटा। तो एकिनोडर्मेटा के अंदर कौन सी पाई जाती है? सॉ फिश पाई जाती है, पाइप फिश पाई जाती है, गिटार फिश पाई जाती है। लेकिन जो स्टार फिश होता है, स्टार फिश जो होती है उसका जो फाइलम है वो एकिनोडर्मेटा नहीं होकर उसका सॉरी जो ट्रू फिश होता है उसका कॉर्डाटा होता है। और यहां पर स्टार फिश का जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा? एकिनोडर्माटा। तो Echinodermata is not a phylum of true fish. ये फिश जैसे दिखाई देती है, इसका नाम फिश है, लेकिन ये क्या कहलाते हैं? Echinodermata. E C H I N O E C H I N O D E R M A T A. तो स्टार फिश का जो है वो क्या पाया जाता है? एकिनोडर्मेटा। ये स्टार फिश इस फाइलम की पाई जाती है। जो सॉ फिश है, गिटार है और पाइप फिश है, ये कौन से आपके फाइलम से पाए जाते हैं? ये कॉर्डेटा। तो कॉर्डेटा के जो जिनका फाइलम होता है वो किसके अंदर पाए जाते हैं? ट्रू फिश मानी जाती है इनका फाइलम, इसका फाइलम, इसका फाइलम और उसका फाइलम। जो रियल जो फिश होगी वो बी सी, यहाँ पर ऑप्शन ये सी होगा और ये डी होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है कि not a fish, नाम भले पीछे फिश लिखा हो लेकिन हमें फाइलम देखना पड़ेगा कि इसका फाइलम कॉर्डेटा नहीं है, इसका एकिनोडर्माटा है, तो ये जो है रियल फिश नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा कि which of the following is not a fish, तो इसका करेक्ट आंसर होगा स्टार फिश। स्टार फिश जो है रियल फिश नहीं है क्योंकि वो एकिनोडर्माटा स्पीसीज फाइलम से पाई जाती है, और बाकी जो यहाँ पर फिश है जो ट्रू फिश है क्योंकि वो कॉर्डेटा फाइलम से पाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हम कर देते हैं बच्चों ए, स्टार फिश। हाँ तो बच्चों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 94। उसमें ये हमसे पूछ रहा है of the following which is not a fish, निम्न में से कौन सी जो है वो फिश नहीं है। तो फिश कोई है या नहीं है तो उसके लिए हमें पता होना चाहिए कि वो किस किंगडम की है, किस फाइलम की है। तो उसके लिए आपको एक ट्रिक बता देता हूं, उस ट्रिक को याद रखना तो आपको ये इसमें कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो इसकी जो ट्रिक है उसमें आपको याद रखना पड़ेगा मेरा नाम। तो जो मेरा नाम है वो है कुंवर पूरण चाइल्ड ऑफ गंगा सिंह। ये ट्रिक याद रखनी पड़ेगी। यहां पर के का मतलब है किंगडम, पी का मतलब है फाइलम, सी का मतलब है क्लास, ओ का मतलब है ऑर्डर, एफ का मतलब है फैमिली, जी का मतलब है किस जीनस से है, और एस का मतलब है स्पीसीज के अंदर है। एस का मतलब है स्पीसीज। तो यहां पर अगर कोई फिश है उसके अगर हम फाइलम के बारे में बात करें तो अगर उसका जो फाइलम होगा वो हमें पता हो जाए, पता चल जाएगा तो हमें ये कह सकते हैं कि वो पर्टिकुलर ट्रू फिश है या नहीं है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन दे रखा है स्टार फिश, एक दे रखा है पाइप फिश, एक दे रखा है सॉ फिश और एक दे रखा है गिटार फिश। जो यहाँ पर हमारे पास स्टार फिश है इसका जो फाइलम है वो है Echinodermata, E C H I N O D E R M A T A, Echinodermata. उसके बाद में नेक्स्ट जो हमारे पास फिशेज हैं उसके जो फाइलम है वो है कॉर्डेटा, सी एच ओ आर। ये आपको लर्न करना पड़ेगा टेबल, ये भी कॉर्डेटा और ये भी कॉर्डेटा। तो कॉर्डेटा वाली जो फिशेज होती है वो रियल फिश होती है। तो यहाँ पर जो स्टार फिश है एकिनोडर्मेटा फाइलम से पाई जाती है, इसलिए यहाँ पर इज नॉट ए फिश. तो हमारा 94 का जो आंसर होगा वो हो जाएगा ए, स्टार फिश। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन में वो क्या पूछ रहा है हमसे, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है ऑफ द फॉलोइंग, निम्न में से which is which is a true fish, कौन सी इनमें से ट्रू फिश है, इनमें से कौन सी ट्रू फिश है। तो इसके अंदर हमें जो ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए क्या दे रखा है, ऑप्शन ए है हमारे पास jelly silver fish, option B है क्रे फिश, ऑप्शन सी है जेली फिश और ऑप्शन डी है कैट फिश। हमें इसके अंदर बताना है कि ट्रू फिश कौन सी है। तो इसके अंदर जो ऑप्शन ए है सिल्वर फिश, सिल्वर फिश आपकी कौन सी है, ऑर्थोपेडा। सिल्वर फिश आपकी कौन सी पाई, कौन सा फाइलम है इसका, सिल्वर फिश का ऑर्थोपेडा। एक मिनट मैं लिख देता हूं यहाँ पर। जो सिल्वर फिश है उसका जो फाइलम है वो है Arthropoda, A R T H O P O D A. Next जो फिश है जेली फिश, जेली फिश का जो फाइलम है वो एस्निडेरिया, एक्निडेरिया भी कह सकते हो, C N I D A R I A. Next है क्रेफिश, क्रेफिश का भी आपका जो फाइलम है वो आपका आ, यही है। और जो लास्ट है कैटफिश, कैटफिश का जो है आपका फाइलम वो है आपका कॉर्डेटा। तो कॉर्डेटा वाले जो भी आपके फाइलम्स के होंगी वो क्या होगी, ट्रू फिश। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, इसका करेक्ट आंसर होगा कैटफिश। ऑप्शन में आपको ये ध्यान से देखना है कि वो ट्रू के बारे में पूछ रहा है या आ, किस ऑप्शन सही अगर नहीं देखेंगे तो हमें आता भी होगा तो भी हम उसको क्या कर देंगे, गलत कर देंगे। तो ऑप्शन को हमें सही से पढ़ना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the classical Mendel's work. Mendel ने जो अपना काम किया था पुराने टाइम पे, क्लासिकल मतलब पुराना पुरातन और मॉडर्न मीन्स नया। तो classical Mendel's work on his laws of inheritance, inheritance मतलब आ, पिता के गुण जो है पुत्र में आना, हेरिडिटी जो है इसी के ऊपर बेस्ड है, इनहेरिटेंस के बारे में बात कर रहे हैं। Was performed on the organism, तो किस ऑर्गेनिज्म को लेकर उसने उस एक्सपेरिमेंट को किया था। तो इसके अंदर ऑप्शन आ रहा है ड्रोसोफिला, स्नैपड्रैगन, गार्डन पी और स्वीट पोटैटो। तो इसका जो आंसर है वो गार्डन पी है। और गार्डन पी को है उसको सेलेक्ट करने के कई रीजन थे। एक तो ये एनुअल प्लांट है, हर साल उग सकता है, इसमें सेवन कॉन्ट्रास्ट करेक्टर है, अलग अलग प्रकार के करेक्टर्स पाए जाते हैं, अलग अलग इसकी हाइट होती है, अलग अलग इसकी आ, जो है फ्लावर्स की पोजीशन होती है, मटर के कलर अलग अलग होते हैं, ग्रीन होते हैं और येलो होते हैं, मटर जो है वो श्रिंक्ड है या फूले हुए हैं, उसकी जो फली है वो श्रिंक्ड है, कंस्ट्रक्टेड है या इन्फ्लेटेड है, है ना। तो इस तरीके अलग अलग उसको कैरेक्टर्स मिल गए। और भी इसकी कई प्रॉपर्टीज के कारण जो है उसने किसको सेलेक्ट किया था, गार्डन पी को। तो ये सबसे बड़ा इसका एडवांटेज रहा था। तो गार्डन पी का जो साइंटिफिक नेम है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। गार्डन पी जो है उसका साइंटिफिक नेम है वो है बेटा पाइसम सटाइवम। क्या नाम है बेटा? Pisum sativum, Pisum sativum. तो ये करेक्ट आंसर होगा इसका सी। तो इसको हम टिक कर देते हैं, हमारा जो 96 का करेक्ट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Mendel's principle of inheritance, Mendel का जो प्रिंसिपल था इनहेरिटेंस का, मेंडल्स प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस वंशानुगतता का जो सिद्धांत था इस बेस्ड ऑन, किस पे बेस्ड था? ये ऑप्शन दे रहा है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन क्या होता है? किसी प्लांट का पार्ट उठा के दूसरे में डाल दिया जाता है, फिर उसको ग्रोथ करवाया जाता है। Asexual reproduction, sexual reproduction, all of the above. तो उसने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कराया था क्योंकि जो गार्डन पी होते हैं उनके अंदर जो फ्लावर्स पाए जाते हैं वो बाइसेक्सुअल होते हैं और पर्टिकुलर जिस मेल का जिस फीमेल के साथ करवाना चाहते थे उनके साथ उन्होंने करवाया, इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा बच्चों, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। उसी के अकॉर्डिंग उस, उसको जो ऐसे करेक्टर चाहिए थे जिस प्लांट का जिसके साथ उसको क्रॉस करवाना था उसके साथ उसने आसानी से करवाया। ये हमने मेंडल वाले चैप्टर में पढ़ा था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन के अंदर हम देख रहे हैं बच्चों वो है question number 98, which of the following is a bio fertiliser. Bio fertilisers means जो हमें ऑर्गेनिजम्स वगैरह जो होता है उससे आ, मिलता हो वो आपका एक मैन्योर होता है। फर्टिलाइजर जो कहाँ बनाए जाते हैं, फैक्ट्री में बनाए जाते हैं, फर्टिलाइजर होता है। तो बायो मीन्स जो लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसा रहे वो क्या कहलाता है, बायो फर्टिलाइजर। तो इसके अंदर आपके ऑप्शन दे रखे हैं, उसका ऑप्शन दे रखा है कि बायो फर्टिलाइजर कौन से, एक तो यूरिया है, एक स्ट्रेप्टोसाइक्लाइन है, टू कॉमा फोर डी है और एजोला है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, जो बायो फर्टिलाइजर है वो आपको रिमेंबर रखना होगा, यहाँ याद रखना रहेगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है एजोला। और एजोला का जो पूरा नाम है, एजोला का जो पूरा नाम है वो है एजोला एनाबैना, एजोला Azolla A N A B A E N A. तो कंफ्यूज नहीं होना है। ये किस लिए यूज होता है एजोला बेना? जो आपकी चावल होती है, चावल की खेती की जाती है तो उसके अंदर ये आपका बायो फर्टिलाइजर डाला जाता है for rice paddy, for rice paddy. वहां पर एज ए फॉडर की तरफ भी काम आता है, क्योंकि जब पानी का लेवल ऊपर हो, चावल की खेती ऐसी होती है, पानी का लेवल ज़्यादा हो तो उसमें चावल खेती होती है और उसके अंदर इस टाइप के बायो फर्टिलाइजर काम आते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? एजोला एनाबेना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 99 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 99 में हमें कह रहा है the bio fertiliser used as supplementary food. इनमें से कौन सा बायोलाइज, बायो फर्टिलाइजर है जो कि एज ए फूड भी काम आता है for the cattle. Cattles means जो हमारे पालतू पशु है, भेड़ है, बकरी है, ठीक है, स्पेशली फॉर मिल्किंग बोवाइज जो दूध देते हैं उनके लिए कौन सा बायो फर्टिलाइजर ज़्यादा बेस्ट होगा यूज करना। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो भी वापस हमारा फॉडर के रूप में काम आने वाला क्या होगा? एजोला एनाबेना। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? बी। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number hundred, last but not the least. Question number हम हंड्रेड में हमसे पूछ रहा है द सिंपलेस्ट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, ऐसा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो सबसे सिंपल मतलब छोटी structure, having rigid cell wall, उसके पास क्या पाई जाती हो? Cell wall like plant cell. Plant cell की जैसी सेल वॉल किस यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में पाई जाती है? तो इसके जो ऑप्शन है हमें दे रखे हैं, इसके ऑप्शन हमें जो दे रखे हैं, पहला ऑप्शन है हमारे पास वो है वायरस, पहला ऑप्शन है वायरस, दूसरा है बैक्टीरिया, तीसरा है प्रोटोजोआ, चौथा है फंगी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा बच्चों क्या होगा? एनी गैस? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया जो होता है उसके आसपास क्या पाया जाता है बच्चों? बैक्टीरिया के आसपास पाया जाता है आपके सेल वॉल। क्या पाया जाता है बेटा? Cell wall. और इसी का फायदा हम लोग उठाते हैं। अगर हमारे बॉडी में बैक्टीरिया एंटर होता है तो उसको मारने के लिए जो डॉक्टर दवाई देता है उसके अंदर पेनिसिलिन होता है। क्या होता है बेटा? पेनिसिलिन। तो पेनिसिलिन क्या करता है, सीधा जाके किस पे अटैक करेगा? सेल वॉल पे अटैक करेगा। किस पे अटैक करेगा? सेल वॉल के। और ह्यूमन बींग्स जो होते हैं उनके एनिमल सेल के अंदर सेल वॉल क्या होती है? एब्सेंट होती है, खाली प्लांट सेल में पाई जाती है। तो अगर बैक्टीरिया के पास जो आ, सेल वॉल है तो वो जो पेनिसिलिन जाके सीधा सेल वॉल पे अटैक करती है तो सेल वॉल उसका खत्म हो जाता है और बैक्टीरिया अपने आप को सर्वाइव नहीं कर पाता, इस कारण वो मर जाता है। वायरस के केस में ऐसा नहीं होता है। वायरस जो होता है उसके बाहर किसकी लेयर पाई जाती है? फैट की लेयर पाई जाती है, फैट की, है ना। तो फैट को अगर हमें हटाना हो तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा? सॉप। तो इसलिए जो कोरोना वायरस है, कोविड वायरस है, उसको हम सॉप के थ्रू उस फैट को हम फाड़ सकते हैं और वो अपने आप मर जाता है, ठीक है। तो ये जो रीजन है इसलिए हम क्या हमें कहते हैं हाथ सैनिटाइज करो। अल्कोहल के अंदर भी घुल जाता है आपका ये वायरस का फैट जो होता है, अल्कोहल के अंदर भी डिजोल्व हो जाता है और किसके अंदर भी डिजोल्व हो जाता है? आ, सोप जो है उसको ब्रेक डाउन कर देता है, तो सोप के कारण भी हो सकता है। अलग अलग जो ऑर्गेनिज्म है उनकी अलग अलग प्रॉपर्टी है। सो, ये था आपका मॉडल पेपर फर्स्ट का सॉल्यूशन। उम्मीद करता हूं आपको ये अच्छे समझ में आया होगा। और अगर जिन बच्चों को ये अच्छे समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ जो हमारे प्रीमियम वीडियोस है All Rounder-BSS का एंड्रॉइड ऐप, उसको डाउनलोड करके और उस उसके जो कोर्सेज है उसको परचेज करके उन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखे, उनको समझे और उनके अंदर बहुत ही डिटेल तरीके से हर सब्जेक्ट टीचर ने अपने बेस्ट देकर उसको समझाया और आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। ठीक है, तो इसको इन्फॉर्मेशन को अपने तक ना बना कर रखे, अपने दोस्तों में पढ़ाइए और उनको भी आगे इसके बारे में बताइए। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छे समझ में आया होगा। तब तक के लिए आगे पढ़ते रहिए और देश का नाम आगे बढ़ाते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
Navodaya Vidyalaya की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों, अब जाग उठो, क्योंकि आ चुका है आपका exam, Navodaya Vidyalaya entrance exam. क्या आप भी नवोदय की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो पीछे क्यों रह रहे हो? अभी विजिट कीजिए All Rounder-BSS के यूट्यूब चैनल को और इंस्टॉल कीजिए गूगल प्ले स्टोर से All Rounder-BSS के एंड्रॉइड एप्लीकेशन को, जहां पर आपको नवोदय विद्यालय की फुल कोचिंग दी जाती है, model paper, last year paper और भी बहुत कुछ फुल्ली एक्सपीरियंस के साथ आपको पढ़ाया जाएगा। वीडियो लेक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे, मॉडल पेपर का सॉल्यूशन मिलेगा, इंपोर्टेंट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और भी बहुत कुछ मिलता है। तो अभी सब्सक्राइब कीजिए All Rounder-BSS यूट्यूब चैनल को और इंस्टॉल कीजिए गूगल प्ले स्टोर से All Rounder-BSS के एंड्रॉइड एप्लीकेशन को। तो देर किस बात की, जाना है अब की बार, बस करना है नवोदय को पार। जय नवोदय, जय हिंद।
घिरे हुए अंधियारे को अब हम दूर भगाएँगे, घिरे हुए अंधियारे को अब हम दूर भगाएँगे, ज्ञान की ज्योत जलाएँगे, हम ज्ञान की ज्योत जलाएँगे।